आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मैं हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं bollywood की कुछ खास खबरें। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। क्या पैसों के लिए पूनम पांडे ने फैलाई मौत की झूठी खबर? कोई इस फिल्म को देखने थिएटर नहीं जाएगा। विधु विनोद चोपड़ा को बारहवीं फेल के लिए मिली थी ये सलाह। ओटीटी पर धमाल मचाने को तैयार गुंटूर कारम, जाने कब और कहां देख सकते हैं महेश बाबू की ये फिल्म। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। क्या पैसों के लिए पूनम पांडे ने फैलाई थी मौत की झूठी खबर? पूनम पांडे की मौत के ड्रामे पर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। दो फरवरी को बत्तीस साल की पूनम पांडे ने इंस्टाग्राम अकाउंट से एक पोस्ट आती है जिसमें दावा किया जाता है कि उनका सर्वाइकल कैंसर से निधन हो गया है। VIRAL ऑडियो में पूनम पांडे बता रही है कि अपनी मौत की झूठी खबर फैलाने की वजह से लोग उन्हें खूब भला बुरा सुना रहे हैं। राखी सावंत भी उनके इस ड्रामे पर निशाना जताती है और कहती है कि कम से कम उन्हें तो बता देती, लेकिन पूनम सफाई में कहती है कि उन्हें ये सब एनजीओ के लिए सर्वाइकल कैंसर के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए किया है, जिनके साथ उनका नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट था। उनके मुताबिक उन्हें कुछ भी शेयर करने की इजाज़त नहीं थी। अगर वो कुछ भी बता देती तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो सकती। पूनम पांडे ने राखी सावंत से बातचीत में ये खुलासा भी किया कि उन्होंने सर्वाइकल कैंसर की कहीं जागरूकता के लिए जो किया है उनके लिए उन्होंने पैसे नहीं लिए हैं। उनके मुताबिक उनकी मां की मौत भी कैंसर से हुई। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। कोई इस फिल्म को देखने थिएटर नहीं जाएगा। विधु विनोद चोपड़ा को बारहवीं फेल के लिए मिली थी ये सलाह। विधु विनोद चोपड़ा की फिल्म बारहवीं फेल की रिलीज के सौ दिन पूरे हो गए हैं। इस खास मौके पर विधु विनोद चोपड़ा ने मेघा शंकर और विक्रांत मैसी समेत बाकी टीम के जश्न मना रहे हैं। इस दौरान डायरेक्टर ने खुलासा किया कि लोगों ने उन्हें सलाह दी थी कि इस फिल्म को थिएटर में नहीं रिलीज किया जाए। विधु विनोद ने बताया कि जब मैं बारहवीं फेल बना रहा था तो मुझे सभी ने ये कहा था, यहाँ तक कि मेरी धर्मपत्नी ने भी कह दिया था कि मुझे ओटीटी पर रिलीज करनी चाहिए बारहवीं फेल। अनुपमा ने कहा कि कोई इसे नहीं देखना चाहेगा। विनोद, तेरी और विक्रांत की फिल्म। उन्होंने मुझसे कहा कि मुझे नहीं पता, मैं इस मूवी को कंटेंट नहीं कर पाई हूँ। वही एजेंसियां लिख रही थी कि ये मूवी दो लाख पर खुलेगी और तीस लाख का लाइफ टाइम बिजनेस करेगी। सबने मुझे डरा दिया था।
विधु विनोद चोपड़ा की ये फिल्म 27 अक्टूबर 2023 में सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। इस मूवी को लोगों ने खूब पसंद भी किया और इस मूवी की लोगों ने खूब तारीफ भी की। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। ओटीटी पर धमाल मचाने को तैयार गुंटूर कारम, जाने कब और कहां देख सकते हैं महेश बाबू की ये फिल्म। साउथ सुपरस्टार महेश बाबू ने गुंटूर कारम दर्शकों का दिल जीत लिया था। त्रिविक्रम श्रीनिवास के निर्देशक में बनी एक्शन से भरपूर फिल्म गुंटूर कारम सिनेमाघरों में धमाल मचाने के बाद अब ओटीटी पर दस्तक देने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। अब आधिकारिक तौर पर फिल्म के ओटीटी प्रीमियर की घोषणा हो चुकी है। ये फिल्म नेटफ्लिक्स पर रिलीज होगी और नेटफ्लिक्स इंडिया की फिल्म के ओटीटी रिलीज डेट का ऐलान भी किया गया है। नेटफ्लिक्स इंडिया ने इंस्टाग्राम पर फिल्म का पोस्ट साझा करते हुए इसके ओटीटी प्रीमियर की घोषणा की है। नेटफ्लिक्स ने कैप्शन में लिखा, यहाँ बहुत गर्मी होने वाली है क्योंकि राउडी रमना यहाँ है और यहाँ अलग लग रहा है। गुंटूर कारम 9 फरवरी को तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी में नेटफ्लिक्स पर आ रही है। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। आप इसे Insta, Hikvik, Twitter, Facebook और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।